हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों के समक्ष हिंदी साहित्य के इतिहास से रीतिकाल की काव्य प्रवृत्तियों को लेकर उपस्थित हूँ। आज का यह विषय आरंभ करने से पहले मैं आप लोगों को यह बता देना चाहती हूँ कि हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित एक पुस्तक आप अपने पास अवश्य रखें, क्योंकि विभिन्न विद्वानों ने रिसर्च करके हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखा है। तो हिंदी साहित्य का इतिहास जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित किसी भी प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा लिखित हिंदी साहित्य के इतिहास को अवश्य पढ़ना चाहिए। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा लिखित हिंदी साहित्य के इतिहास को जरूर पढ़ना चाहिए। इसके साथ ही साथ आप डॉक्टर शिव कुमार शर्मा द्वारा लिखित हिंदी साहित्य के इतिहास को भी अपने पास रख सकते हैं और उसकी सहायता ले सकते हैं। तो चलिए आरंभ करती हूँ। रीतिकाल, रीतिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ। रीतिकालीन साहित्य की सृष्टि सामंतीय वातावरण में हुई। इन राज दरबारी कवियों से स्वांता सुखाय रचना की आशा नहीं की जा सकती थी, क्योंकि रीतिकाल के जो कवि थे वे सामंतीय वातावरण में रहते थे। उस समय के कवि स्वांता सुखाय रचना नहीं लिखा करते थे। ये स्वांता सुखाय रचना जो है ये किस युग की प्रवृत्ति है? भक्तिकाल की प्रवृत्ति है। कि भक्तिकाल के कवि जो थे वो अपने सुख के लिए, अपने आत्मसंतुष्टि के लिए रचनाएं लिखते थे। लेकिन रीतिकाल के कवि जो थे वे अपने राजा महाराजा जो उनके सामंत थे उनको खुश करने के लिए वे कविताएं लिखा करते थे। तो रीतिकाल की क्या-क्या प्रमुख प्रवृत्तियां हैं उसे देख लीजिए एक बार। तो पहली विशेषता है लौकिक श्रृंगारिकता। श्रृंगारिकता की प्रवृत्ति रीतिकाल में सर्वत्र प्रचुरता के साथ दृष्टिगोचर होती है। इस काल के कवियों ने नायिका भेद, नक्सिक आदि का जो कुछ भी वर्णन किया है सर्वत्र श्रृंगारिकता की प्रवृत्ति दिखलाई पड़ती है। तो इस संबंध में डॉक्टर नगेंद्र जी ने क्या कहा है इसे भी एक बार देख लेते हैं। डॉक्टर नगेंद्र ने पूर्ण रूप से सही कहा है, सांचा चाहे जैसा भी रहा हो इसमें ढली श्रृंगारिकता ही है। इसकी अभिव्यक्ति में किसी प्रकार का संकोच नहीं किया गया। इस काल की कविता से विवेकहीन एवं विलासमयी वासना की तृप्ति होने लगी। श्रृंगार रस के संयोग और वियोग दोनों पक्षों को अच्छी तरह सजाया गया। यानी रीतिकाल की पहली विशेषता है श्रृंगार वर्णन, और श्रृंगार वर्णन के अंतर्गत संयोग और वियोग दोनों पक्षों का वर्णन जो है बड़ी अच्छी तरह से बखूबी किया गया है। दूसरी विशेषता है लक्षण ग्रंथों का निर्माण। रीतिकाल में कवि और आचार्य दोनों का काम एक ही व्यक्ति को करना पड़ा।
दोनों में से किसी को भी इस काल के कवि भलीभांति निभा नहीं सके। उनमें संतुलित विवेचन शक्ति का अभाव था। इस युग में लिखे गए रीति ग्रंथों में काव्यांगों का कोई विवेचन प्रस्तुत नहीं किया गया है, बल्कि कई स्थलों पर तो भद्दी भूलें भी की गई है। प्रौढ़ विवेचन तो दूर रहा, कुछ ने तो संस्कृत के आधारभूत शास्त्रीय ग्रंथों का अनुवाद भी सम्यक रूप से नहीं किया है। इस युग में दो प्रकार के कवि हुए। प्रथम श्रेणी के कवियों ने लक्षण लिखकर स्वरचित उदाहरण प्रस्तुत किए, जैसे भूषण, देव आदि, और द्वितीय श्रेणी के कवियों ने केवल उदाहरण दिए, जैसे बिहारी। तो यहाँ पर जो लक्षण ग्रंथों का निर्माण, ये जो पॉइंट है, इसका आधार है डॉक्टर शिव कुमार शर्मा द्वारा लिखित हिंदी साहित्य का इतिहास। तो इसीलिए मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि आप डॉक्टर शिव कुमार शर्मा द्वारा लिखित हिंदी साहित्य के इतिहास की पुस्तक अवश्य खरीदें और अपने पास रखें। तीसरी विशेषता है भक्ति और नीति। रीति काव्य में भक्ति और नीति संबंधी सूक्तियाँ यत्र बिखरी हुई मिल जाती हैं। रीतिकालीन कवियों ने राम, शिव, दुर्गा, गंगा आदि देवी देवताओं की स्तुति पूर्ण भक्ति के साथ किया। यह भक्ति भावना व्यक्तिगत आध्यात्मिक अनुभूतियों के उद्गार थे। रीतिकालीन भक्ति के संबंध में डॉक्टर नगेंद्र के विचार हैं, यह भक्ति भी उनकी श्रृंगारिकता का अंग थी। नीति और भक्ति उनके जीवन के अवसान और थकान का द्योतक है। ऐसा प्रतीत होता है कि जीवन की निष्फलता तथा तुच्छता से पूर्ण अवगत होकर राग की अतिशयता से ऊब कर ही वे भक्ति और वैराग्य की साधना में लीन हुए। चौथी विशेषता प्रकृति चित्रण। रीतिकाल के कवियों ने प्रकृति का चित्रण नायक और नायिका की मानसिक दशाओं के अनुकूल ही किया है। संयोग में प्रकृति का चित्रण मनोमुग्धकारी उत्फुल्ल रूप में है और वियोग में विदग्धकारी रूप। प्रकृति का उद्दीपन रूप में चित्रण षट्ऋतु और बारहमासे के चित्रण पद्धति पर हुआ है। प्रकृति का आलंबन रूप में चित्रण कम हुआ है। पांचवा देखिए काव्य रूप। रीतिकाल में अधिकांश मुक्तक काव्य लिखा गया। कारण यह था कि इन कवियों के आश्रयदाताओं को लंबे लंबे प्रबंध काव्य सुनने का धैर्य नहीं था। साथ ही कवि को इतना ही अवसर था कि वे अपने आश्रयदाता की रुचि को देखकर एक या दो पदों में काव्य रचना कर उनका मनोरंजन कर सके। रीति कवियों की प्रवृत्ति अधिकतर दोहा, सवैया और कवित्व में ही रमी है। इस युग के कवि चमत्कार प्रिय थे। अतः चमत्कार प्रदर्शन के लिए शब्दालंकारों जैसे यमक, श्लेष, अनुप्रास आदि का आश्रय लेने के साथ अर्थालंकारों को ग्रहण किया। वैसे तो इस युग में कुछ प्रबंध काव्य भी लिखे गए, परंतु मुक्तक के समक्ष ये प्रचार और प्रसिद्धि पाने में असमर्थ रहे। तो काव्य के दो रूप होते हैं, प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य। तो प्रबंध काव्य का उदाहरण है रामचरितमानस, पद्मावत, और मुक्तक काव्य का उदाहरण है कबीरदास जी की रचना बीजक। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि रीतिकाल में जो रचनाएं लिखी गई हैं उनमें मुक्तक काव्य को ही विशेष रूप से प्रधानता मिली है, जैसे कि बिहारी का सतसई।
क्या है उसमें? लगभग 700 दोहों का संग्रह है। मुक्तक यानी मोती। तो प्रबंध काव्य में क्या होती है? कथा होती है। आप कथा को आगे पीछे नहीं कर सकते, क्योंकि कथा जब होती है किसी की तो उसकी एक घटना होती है एक एक करके। तो प्रबंध काव्य में क्या एक कथा होती है, जैसे रामचरितमानस में श्री रामचंद्र जी की कथा है, उनमें जो घटनाएँ घटित हुई हैं उसे आगे पीछे आप नहीं कर पाएंगे। लेकिन मुक्तक काव्य में क्या है, मुक्तक यानी मोती, यानी कवि बिहारी ने जो दोहा लिखा है उन दोहे को आप आगे पीछे करके पढ़ सकते हैं, इससे उनके अर्थ में कोई फर्क नहीं आएगा। इसीलिए मुक्तक काव्य कहा जाता है, जो मोती के समान, यानी मोती की माला आप लोगों ने देखा है, अगर मोती की माला टूट जाती है तो आप क्या करते हैं, फिर से माला गूंथते हैं। होती है उसी क्रम से होती है जैसे कि पहले थी, ऐसा नहीं होता है ना। जो मोती पहले थी हो सकता है वो पीछे चले गई है, और जो मोती पीछे थी वो पहले आ गई है। तो इसीलिए मुक्तक काव्य जो होते हैं वो छोटे छोटे दोहे हैं, कवित्त हैं, सवैया हैं, इस रूप में हैं। तो मुक्तक काव्य लिखने का कारण क्या था कि उस समय के जो आश्रयदाता थे, उनके जो राजा महाराजा होते थे, उनके पास इतना सुनने का धैर्य नहीं था कि वो प्रबंध काव्य को भी जो होते थे वो राजा को प्रसन्न करना चाहते थे, इसलिए वो क्या करते थे, वे मुक्तक रचना लिखा करते थे। छठी विशेषता है ब्रजभाषा। रीतिकाल की प्रमुख साहित्यिक भाषा ब्रजभाषा है। भारतीय साहित्य में लालित्य के क्षेत्र में संस्कृत भाषा के पश्चात ब्रजभाषा का स्थान आता है। यह काल ब्रजभाषा की चरमोन्नति का काल था। रसखान और घनानंद की भाषा को सभी ने परिनिष्ठित ब्रजभाषा माना है। कवि बिहारी की भाषा अपनी त्रुटियों के बावजूद भी टकसाली कही जाएगी। भाषा की मसृणता और लचकीलापन देव और पद्माकर में दिखाई देता है। सातवीं विशेषता है नारी चित्रण। रीतिकाल के कवियों ने नारी का एक विलासिनी प्रेमिका के रूप में चित्रण किया है। नारी के अन्य रूप जैसे गृहिणी, जननी, भगिनी आदि की उपेक्षा की गई है या उन पर दृष्टि ही नहीं पड़ी। तो रीतिकाल में नारी का चित्रण जो है माँ, बहन के रूप में नहीं देखने को मिलता है, बल्कि एक विलासिनी प्रेमिका के रूप में दिखाई देता है। तो आठवीं विशेषता है वीर काव्य, यानी रीतिकाल में श्रृंगारिक रचना के साथ साथ वीरता संबंधी रचनाएं भी लिखी गई। यद्यपि रीतिकाल प्राय शांति और समृद्धि का समय था, परंतु औरंगजेब के क्रूर आतंकमय शासन ने भारतीय प्रशांत वातावरण को विक्षुब्ध कर दिया। यही कारण है कि इनके विरुद्ध मराठे, सिख और कुछ रजवाड़े विद्रोह कर उठे। ऐसे समय में भूषण, सूदन, पद्माकर आदि कवियों ने बड़ी ओजस्विनी भाषा में वीर रसात्मक काव्य की सृष्टि की। इन वीर रस के कवियों में राष्ट्रीयता का स्वर प्रधान है। नौ नंबर विशेषता है विविध मुखी साहित्य। रीतिकाल में ज्ञान संग्रह के रूप में अनेक विषयों से संबंध ऐसे ग्रंथ मिलते हैं जिनमें ज्योतिष, सामुद्रिक शास्त्र, कामशास्त्र, राजनीति, पाक शास्त्र, सुरापान, संगीत शास्त्र आदि का निरूपण है। और दस नंबर विशेषता है प्रतियोगिता की भावना। रीतिकाल के कवियों में आचार्यत्व और कवित्व की प्रवृत्तियों के साथ साथ प्रतियोगिता की भावना भी विशेष और प्रबल रूप से विद्यमान थी।
तो यहाँ पर मैंने रीतिकाल की दस प्रवृत्तियों की चर्चा की है। परीक्षा में जब आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे तो आप उस प्रश्न के मार्क्स को जरूर देखें कि आपसे कितने नंबर का प्रश्न पूछा गया है और उसी के अनुरूप जो है आप किसी भी युग की विशेषताओं को लिखें। और फिर से मैं कहना चाहूँगी कि हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित एक पुस्तक आप अपने पास अवश्य रखें। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का यह विषय आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर भी जरूर करें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।